गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स नाइन्थ के Maths के चैप्टर वन की एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन आज सॉल्व करते हैं। तो प्यारे बच्चों, इसके प्रश्नों को हल करने के लिए ना, अर्थात अपरिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना हो तो इससे संबंधित जो भी प्रश्न हमें हल करना हो, उनके लिए हमारे मैथमेटिकल टूल बॉक्स में इन इन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। पहले हम ये बात अच्छी तरह समझ लें, क्योंकि जब भी आप ऐसे प्रश्नों को करेंगे तो हम तो आपको सिर्फ वीडियो के माध्यम से सिर्फ मार्गदर्शन कर रहे हैं, लेकिन आपको इन टूल्स की मदद से ऐसे प्रश्नों को हल करके देखना होगा। इसमें कुछ ज़रूरी इन टूल्स की जो आवश्यकता पड़ती है उसमें होता है किसी संख्या रेखा पर दिए गए बिंदु पर एक लंब खींचना, एक लंबवत रेखा खींचना। तो इसके लिए कुछ विधियां हम आपको बहुत सरल विधि से आपको परिचित करा रहे हैं। सरल रेखा पर सीधे एक यदि रूलर रख दिया जाए और उसके बाद एक सेट स्क्वायर 90 एंगल वाला रख दिया जाए तो इस तरह हम इस पर लंब बड़ी आसानी से खींच सकते हैं। एक विधि ये बड़ी आसान विधि है। दूसरा तरीका, किसी भी सरल रेखा के किसी बिंदु पर यदि हमें लंब खींचना हो तो एक जो प्रोटेक्टर होता है डी, उसके 90 अंश का स्थान पर एक पॉइंट लगाकर इसमें 90 एंगल के लिए एक सरल रेखा खींच दी जाए तो इस तरह दिए गए बिंदु पर हम एक लंब खींच सकते हैं। तो ये दो तरीके में से आपको जो भी तरीका बेहतर लगता हो आप उसका इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा प्रोटेक्टर का उपयोग करना और इसके साथ प्रकार का उपयोग करना ये भी आना चाहिए चाप खींचते हुए आर्क के लिए। और उसके अलावा कुछ स्टेप्स भी लिखने होंगे। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात होती है इसमें पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग करना। पाइथागोरस प्रमेय के बारे में जानकारी होनी चाहिए। ये समकोण त्रिभुज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और जब हम इन प्रश्नों को हल करते हैं तो कुछ इस तरह के फिगर्स बनते हैं, चित्र बनते हैं। तो चलिए प्रश्न हल करना शुरू करते हैं। प्रश्नावली 1.2, प्रश्न पहला, नीचे दिए गए कथन सत्य हैं या असत्य, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। यहाँ पर सिर्फ स्टेटमेंट दिए गए हैं जो वास्तविक संख्याओं से संबंधित है, अर्थात परिमेय और अपरिमेय संख्याओं से। तो हमें यह बताना है कि ये कथन सत्य है या असत्य है, हमें इसका रीजन भी बताना है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट देखते हैं क्या है। प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। अब प्यारे बच्चों, हम जानते हैं कि वास्तविक संख्या क्या होती है। वास्तविक संख्या जितनी भी प्रकार की संख्याएं होती है उन सभी का संग्रह वास्तविक संख्या कहलाती है। तो हम ये कह सकते हैं कि चाहे वो परिमेय संख्या हो चाहे वो अपरिमेय संख्या हो, हर किसी संख्या को वास्तविक संख्या कहा जाता है। तो इस तरह ये पहला कथन बिल्कुल सत्य है। दूसरा, संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु रूट एम के रूप का होता है, जहां एम एक प्राकृत संख्या है।
तो ये कथन अब सत्य होगा या असत्य, इसके पहले हमें ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि संख्या रेखा पर का जो प्रत्येक बिंदु होता है वो किसको प्रदर्शित करता है? क्या प्राकृत संख्या को, क्या पूर्ण संख्या को, क्या पूर्णांक संख्या को, क्या परिमेय संख्या को, क्या अपरिमेय संख्या को? प्यारे बच्चों, हमने इसके पहले जितनी भी चीज़ें पढ़ी है ना, तो हमने ये देखा है कि संख्या रेखा पर प्रदर्शन के लिए बड़ी आसानी से हम प्राकृत से लेकर पूर्ण संख्याओं तक का तो हम प्रदर्शन कर देते हैं, रिप्रेजेंटेशन कर देते हैं, लेकिन उसके बाद परिमेय संख्याओं के लिए हमें कुछ विशेष तकनीक इस्तेमाल करनी पड़ती है। और हमने इसके पहले की वीडियो में देखा था, अपरिमेय संख्याओं को प्रदर्शित करने के लिए भी हमें पाइथागोरस प्रमेय और जैसे हमने इसके थोड़ी देर पहले बात की, इस तरह की तकनीकों का इस्तेमाल करना पड़ता है। तो यहाँ पर जो रूट एम है, वास्तव में ये परिमेय संख्या भी हो सकती है और अपरिमेय संख्या भी हो सकती है। तो ये कहना कि संख्या रेखा का प्रत्येक बिंदु रूट एम के रूप का होता है, जहाँ एम एक प्राकृत संख्या है। अब प्राकृत संख्या एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ इस तरह लगातार बढ़ती चली जाएंगी, तो क्या उनके वर्गमूल ही प्रत्येक बिंदु होते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि कुछ अपरिमेय संख्या ऐसी होती हैं जो प्राकृत संख्या के वर्गमूल के रूप में नहीं होती हैं। इसलिए ये कथन असत्य होगा, क्योंकि हम यहाँ पर कारण भी लिखना होगा। Root one, root two, root three, root four के अतिरिक्त परिमेय संख्याओं के भी बिंदु संख्या रेखा पर होते हैं। अर्थात इस तरह की यदि हम वर्गमूल लें, इनके अलावा भी अन्य जो दूसरी परिमेय संख्या होती है उनके बिंदु भी संख्या रेखा पर होते हैं। तीसरा स्टेटमेंट, प्रत्येक वास्तविक संख्या एक अपरिमेय संख्या होती है। अब यहाँ पर थोड़ा ये उल्टा हो गया, वास्तविक संख्या वास्तव में परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का संग्रह है, जबकि वास्तविक संख्या में दोनों चीज़ें जब होती हैं तो हम ये कथन ये कह देना कि जितनी भी वास्तविक संख्या होती है सभी अपरिमेय होती है, ये बिल्कुल गलत होगा। तो हम कारण में लिख देंगे क्योंकि वास्तविक संख्या परिमेय एवं अपरिमेय दोनों प्रकार की संख्याओं का संग्रह होता है। तो इस तरह हमने इन कथनों का की सत्यता की जांच कर ली। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न दूसरा, क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय होते हैं? यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या है। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमें याद रखना होगा कि पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक की हम बात कर रहे हैं, क्या सभी धनात्मक पूर्णांक के वर्गमूल यानी पूर्णांक संख्या क्या होती है और अपरिमेय संख्या क्या होती है, इसकी जानकारी होना आवश्यक है। यदि हमें यह पता है तो हम इस कथन की सत्यता बता सकते हैं। क्या सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय? यदि नहीं तो एक ऐसी संख्या के वर्गमूल का उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या है। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, ये कथन वास्तव में असत्य है क्योंकि कुछ धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल देखते हैं हम यहाँ पर। रूट वन ये धनात्मक पूर्णांक है, इसका वर्गमूल एक होता है। रूट टू, रूट थ्री, फिर ये अपरिमेय संख्या है। रूट फोर इसका वर्गमूल होगा दो। तो यहाँ पर सभी धनात्मक पूर्णांकों के वर्गमूल अपरिमेय नहीं होते हैं। जैसे रूट वन इसका वर्गमूल ये अपरिमेय नहीं है, ये परिमेय है। इसी तरह रूट टू और रूट थ्री ये तो अपरिमेय है, लेकिन रूट फोर अर्थात जो चार पूर्णांक है इसका वर्गमूल अपरिमेय नहीं है। तो सभी का नहीं होता, कुछ का हो सकता है, कुछ का नहीं होता है।
तो इस तरह हम इस कथन को असत्य कर दिए। इसके बाद ये बोला है, एक ऐसी संख्या के वर्गमूल को उदाहरण दीजिए जो एक परिमेय संख्या हो। तो बिल्कुल हम दे सकते हैं वर्गमूल चार, यहाँ पर एक ऐसी संख्या है, अर्थात चार एक ऐसी धनात्मक पूर्णांक है जिसका वर्गमूल अपरिमेय नहीं है, अर्थात परिमेय है। तो इस तरह हमने दूसरे प्रश्न को भी हल कर लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं प्रश्न तीसरे की ओर। दिखाइए कि संख्या रेखा पर रूट फाइव को किस प्रकार निरूपित किया जा सकता है। यहाँ पर ये चित्र बनाने की जो शुरुआत है, हमने कुछ देर वीडियो के शुरू में आपसे बात की थी। किसी भी अपरिमेय संख्या को जो रूट वाली हो, उन्हें संख्या रेखा पर प्रदर्शित करने के लिए हमें कुछ टूल्स की आवश्यकता पड़ती है। और सबसे पहले हम इसके स्टेप स्टेप बाय स्टेप यदि हम स्टेटमेंट लिखें, हमने क्या क्या काम किया है, हम इस चित्र को भी लगातार बढ़ते बढ़ाते चले जाएँगे। तो हम इस तरह की किसी भी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए हम रूट टू से शुरू करते हैं, अनुमान विधि का इस्तेमाल करते हैं, पाइथागोरस प्रमेय को ध्यान में रखते हैं। तो सबसे पहले इसका जो मध्य बिंदु जहाँ पर शून्य धनात्मक पूर्णांक होता है, माफ़ कीजिए पूर्णांक होता है, वहाँ से लेकर एक तक एक एक लंबाई का एक रेखाखंड ओ ए लेते हैं और इसके बाद बिंदु ए पर बी ए एक लंब खींचते हैं। अब आपको याद आता होगा लंब खींचने की सबसे कुछ विधियाँ, सरल विधियाँ हमने से आपको परिचय कराया था और आपको आता भी होगा बेहतर तरीके से। तो इसके बाद ये जो समकोण त्रिभुज बनता है, इस समकोण त्रिभुज में कर्ण का मान रूट टू निकाल लेते हैं। ये हमने सबसे पहला काम ओ ए से रेखाखंड बनाया, उसके बाद दूसरा काम लंब खींचा और तीसरा काम जितनी लंबाई ओ ए की थी उतनी लंबाई ए बी ली और तीसरा काम हमने क्या किया यहाँ पर ओ बी को मिलाकर एस को एक समकोण त्रिभुज बनाया और उसके बाद चौथा काम हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल कर देना। तो इस तरह वर्गमूल ये जो कर्ण है इसका, इसका मान हमने निकाल लिया। इसके बाद अगला स्टेटमेंट, अगला जो हमारा काम होगा, अब हम एक नया समकोण त्रिभुज बनाएँगे। इस तरह जो रेड साइड हमने बनाया है, इस ये और ये जो ग्रीन साइड जो पुराने जो समकोण त्रिभुज था उसका जो कर्ण था ओ बी, अब हम ओ बी को आधार बनाएँगे और बिंदु बी पर एक सीधा लंब खींचेंगे सी बी और इसकी लंबाई एक होगी। यहाँ पर हमें इस बात का ध्यान रखना है कि सबसे पहला जब हमने समकोण त्रिभुज बनाया था तो जितना आधार एक एक लंबाई का था उतने हमने लंब लिया था, लेकिन जब हम इसके बाद दूसरा समकोण त्रिभुज यहाँ पर बनाएँगे तो ये सिर्फ एक एक लंबाई की ऊंचाई लेंगे और इसके बाद ये जो इसका जो कर्ण होगा ओ सी, ये इसका कर्ण होगा और इसका आधार होगा ओ बी और इसका लंब होगा बी सी। यहाँ पर हम फिर से एक बार पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल करेंगे तो ओ सी का मान होगा वर्गमूल तीन। अब चूँकि प्रश्न है वर्गमूल पाँच को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना, अब इसके बाद बिंदु सी पर पुनः हम एक लंबे लंबवत रेखा खींचेंगे और उसके बाद नया समकोण त्रिभुज बनेगा और ये जो लंबवत रेखा खींचेंगे ये सिर्फ एक एक लंबाई की ही होगी और इस तरह ये जो नया जो कर्ण बनेगा ओ डी, ये इसका मान हम निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, तो ये होगा वर्गमूल चार। अब इसके बाद एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे हम, तो यहाँ पर बिंदु डी पर एक लंबवत रेखा ई डी खींचेंगे और इसके बाद नया समकोण त्रिभुज बनेगा और इसका इस समकोण त्रिभुज में ओ डी इसका आधार होगा और ई डी इसका ऊंचाई होगी, अर्थात लंब होगा। और इसके बाद इसका जो कर्ण है ओ ई, इसका मान निकालेंगे जो कि रूट फाइव होगा।
अब अंत में हम, अब अंतिम कार्य हमारा बचा रहता है। बिंदु ओ को केंद्र मारकर ओ ई लंबाई का एक चाप खींचेंगे तो वो इस तरह घूमते हुए इधर आएगा और वो दो से कुछ पहले की ओर आ जाएगा। तो इस तरह जितनी लंबाई ओ ई की थी उतनी ही लंबाई जो हम चाप खींचेंगे उसकी भी होगी। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमने ये देखा था कि जब हम शुरुआत इसकी करते हैं तो शुरुआत करते समय सबसे पहला रेखाखंड एक एक लंबाई का लेते हैं और उसके बाद जो लंब खींचते हैं वो भी एक एक लंबाई का लेते हैं। तो जितने भी बिंदुओं पर हम लंब खींचते चले जा रहे हैं सभी एक एक लंबाई के हो रहे हैं और ये जो जितने भी वर्गमूल के मान आ रहे हैं ये सभी दिए गए जो समकोण त्रिभुज बनता है उसका कर्ण का मान होता है। अब ये जो पूरा का पूरा पिक्चर बना है इससे आप वर्गमूल दो को भी संख्या रेखा पर प्रदर्शित कर सकते हैं, वर्गमूल तीन को भी कर सकते हैं, वर्गमूल चार को भी कर सकते हैं और वर्गमूल पाँच को भी कर सकते हैं। इस तरह ये एक सर्पिलाकार आकृति बनती है और इसके आधार पर हम इस तरह की संख्याओं को संख्या रेखा पर प्रदर्शित बड़ी आसानी से कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, इस तरह के प्रश्नों को हल करते समय सिर्फ ये मौखिक रूप से नहीं समझा जा सकता, आप इसके लिए मैथमेटिकल टूल से निकालें, अपना टूल बॉक्स से निकालें और उसके बाद इसको प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। और सिर्फ इससे नहीं, हमें ये यहाँ पर ये देखकर बिल्कुल क्लियर हो जाना है कि इसमें जितने समकोण त्रिभुज बनेंगे उतनी बार हमें पाइथागोरस प्रमेय से कैलकुलेशन करते जाना है और लगातार आगे लिखते चले जाना है। यदि हम तुरंत के लिए यदि प्रैक्टिस कर रहे हैं, यदि नहीं भी लिखे तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमें वो सारे स्टेप्स करने ही होंगे, जैसे पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल करना और इसके साथ में अगला समकोण त्रिभुज बनाना। तो इस तरह ये कार्य लगातार आगे बढ़ेगा। तो इस तरह इस एक ही चित्र के माध्यम से हम वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन, वर्गमूल चार, वर्गमूल पाँच, इस तरह की जो पाँच, जो चार पर, अपरिमेय संख्या है, इनको संख्या रेखा पर आसानी से प्रदर्शित कर सकते हैं। तो इस तरह हमने जो प्रश्नावली एक दशमलव थी इसके सारे प्रश्न कर चुके हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमें एक, एक बात ध्यान देनी है कि जो परिमेय संख्या होती है, यदि वो छोटी संख्या है, वर्गमूल चार और पाँच तक हम देख चुके हैं, संभव हो सकता है कि वर्गमूल छः और सात भी हम कर लें, लेकिन इसके बाद जैसी जैसी संख्या बढ़ती चली जाती है तो ये बहुत जटिल होते चला जाता है। तो इस तरह आगे की जो वर्गमूल वाली संख्या है अर्थात अपरिमेय संख्या है, इनको दूसरे तरीके से हल किया जाता है। हालांकि इसमें पाइथागोरस प्रमेय का इस्तेमाल करते भी किया जाएगा और ये जो तरीका हमने इस्तेमाल किया है यही ज्ञान आगे काम में आएगा, लेकिन उसे कुछ अनुमान विधि से हल किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर हमने कुछ इस तरह की चीज़ें यहाँ पर लिखी, एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस होता है। तो ठीक इसके अपोजिट हम चले जाते हैं, तो एक का वर्गमूल एक, चार का वर्गमूल दो, नौ का वर्गमूल तीन, सोलह का वर्गमूल चार और पच्चीस का वर्गमूल पाँच। अब इनके बीच में यदि कोई संख्या आ जाए, मान लीजिए वर्गमूल नौ और सोलह, इसके बीच में यदि वर्गमूल ग्यारह पूछ लिया जाए, वर्गमूल ग्यारह को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करने की बात कर दी जाए, तो जो नंबर लाइन होगी उसमें नंबर लाइन में जो पूर्णांक होंगे तीन और चार के बीच में होगा।
इसी तरह मान लीजिए सोलह और वर्ग, वर्गमूल सोलह का मान चार होता है, वर्गमूल पच्चीस का मान पाँच होता है, और इसमें से मान लीजिए सत्रह, वर्गमूल सत्रह को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करना हो, ऐसा कोई प्रश्न आ जाए तो निश्चित तौर पर यह मान के चलिए कि वो संख्या रेखा पर चार और पाँच के बीच में कहीं होगा। तो इस तरह कम से कम इतनी जानकारी यदि हम यदि हम, हमें रहती है कि ऐसी संख्या को वर्गमूल जिनका वर्गमूल यदि निकाला जाता है जो धनात्मक पूर्णांक होती हैं तो इनके बीच में हम अनुमान लगा सकते हैं कि किस स्थान पर होगा। तो ये हम आने वाले वीडियोस में इसके बारे में ज़रूर बात करेंगे। आपके कोर्स में जितनी भी प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को हल करते हुए हम देखेंगे। तो चलिए इस प्रश्नावली के साथ में हमने बहुत सारी बातें यहाँ पर सीखी। आप प्लीज़ इन सभी को प्रैक्टिस करते रहें। तो thanks for watching this video, stay tuned with us. जय हिंद।